फिटर द्वितीय वर्ष के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सीरीज में आप सभी का स्वागत है। ये इस सीरीज का दूसरा वीडियो है। इसके पहले एक वीडियो 50 क्वेश्चन का बनाया जा चुका है। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, what is the advantage of using jib headed key, यानी कि जिब हेडेड को उपयोग करने का क्या फ़ायदा है। टेपर्ड फिटिंग के इस्तेमाल के लिए आसानी से इसको निकाला जा सकता है, यूनिडायरेक्शनल टॉर्क प्रोवाइड करता है, या फिर हाई स्पीड में इसका एप्लीकेशन जो है प्रयोग यानी कि अच्छा है। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि इसे आसानी से निकाला जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, which file is used for finishing sharp corners, नुकीले कोनों की फिनिश के लिए किस फाइल का उपयोग किया जाता है? Pillar file, riffler file, parrot file या वार्डिंग फाइल। इसमें सही उत्तर है पैरेट फाइल। इसमें ऑप्शन बी जो है ये, ऑप्शन सी जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, what is the name of file, यहाँ पे चित्र में जो फाइल दिखाई गई है इसका नाम बताना है। Tinkers file, crossing file, Swiss pattern file या डेड नॉट फाइल. इसमें सही उत्तर है ये है टिंकर्स फाइल। इसमें ऑप्शन ए जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, आकृति की पुष्टि करने हेतु वर्कपीस को जांचने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Profile gauge, snap gauge, caliper gauge या प्रोग्रेसिव गेज। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा प्रोफाइल गेज। इसमें ऑप्शन ए जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, what is the purpose of feeler gauge, feeler gauge का उद्देश्य क्या है? ड्रिल किए गए होल की गहराई जांचना, स्क्रू थ्रेड की पिच को चेक करना, वर्कपीस की रेडियस यानी कि त्रिज्या की जांच करना, या check the gap between mating parts यानी कि मिलने वाले भागों के बीच में गैप की जांच करना। तो हमारा जो फीलर गेज होता है उसका यही काम है। इसमें ऑप्शन डी जो है वो सही है। अगला क्वेश्चन है, what is the name of gauge, चित्र में जो हमें गेज दिखाया गया है इसका नाम बताना है। Drill gauge, centre gauge, profile gauge या स्टैंडर्ड वायर गेज। इसमें सही उत्तर है standard wire gauge, option D इसमें सही है। अगला क्वेश्चन है, बाहरी व्यास की जांच के लिए किस गेज का प्रयोग किया जाता है? Plug gauge, plain ring gauge, taper ring gauge या प्रोग्रेसिव प्लग गेज। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, इसमें जो है प्लेन रिंग गेज। अगला क्वेश्चन है, आकार के निर्माण के लिए स्लिप गेज को एक साथ जोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ग्लेजिंग, पिनिंग, लोडिंग या रिंगिंग। इसमें सही उत्तर है वो है हमारा रिंगिंग, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, what material is use to make sine bar, sine bar को बनाने के लिए किस मटेरियल या धातु का प्रयोग किया जाता है? Invar steel, high speed steel, high carbon steel या स्टेबलाइज्ड क्रोमियम स्टील। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा स्टेबलाइज्ड क्रोमियम स्टील। इसमें ऑप्शन डी जो है वो सही है। अगला क्वेश्चन है, how the length of sine bar is specified, यानी कि साइन बार की लंबाई को कैसे निर्दिष्ट किया जाता है? रोलर के बाहरी बिंदुओं के बीच, रोलर के आंतरिक बिंदुओं के बीच, रोलर के केंद्र बिंदुओं के बीच या साइन बार के किनारों के बीच। इसमें सही उत्तर है वो है रोलर के केंद्र बिंदु के बीच। इसमें ऑप्शन सी जो है वो सही है।
अगला अगला क्वेश्चन है, साइन बार के साथ जांच करते समय कौन सा त्रिभुज ट्रायंगल का कर्ण बनाता है? Surface plate, sine bar width, sine bar की लंबाई या स्लिप गेज की ऊंचाई। तो इसमें सही उत्तर है ऑप्शन सी, साइन बार की लंबाई। अगला क्वेश्चन है, लैपिंग ऑपरेशन में अपघर्षक कंपाउंड के अत्यधिक उपयोग का क्या प्रभाव है? अशुद्धियों का विकास होना, चमकीले धब्बे दिखाई देना, घटक मूवमेंट को बाधित करना या लैपिंग कंपाउंड का चिपचिपा होना। तो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि अशुद्धियों का विकास होना। अगला क्वेश्चन है, यदि वर्कपीस की तुलना में लैप कठोर है तो क्या होगा? वर्कपीस लैप को काट देगा, एक्यूरेसी प्राप्त नहीं होगी, लैप वर्कपीस को काट देगा, लैपिंग ऑपरेशन उच्च धब्बे बनाने लगेगा। इसमें जो सही उत्तर है वो है option A, workpiece will cut the lap. इसमें ऑप्शन ए जो है ये सही है। किस सामग्री का उपयोग छोटे व्यास का लैप बनाने में किया जाता है? कास्ट आयरन, एल्युमिनियम, ब्रॉन्ज या जिंक, यानी कि कांसा या जस्ता, कॉपर और ब्रास, तांबा या पीतल। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, ऑप्शन डी यानी कॉपर या ब्रास। अगला क्वेश्चन है, सतह टेक्सचर यानी कि सरफेस टेक्सचर को मापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग हम लोग करते हैं? यहाँ पे चित्र में दिखाया गया है dial test indicator, electrical surface indicator, electronic surface indicator या मैकेनिकल सरफेस इंडिकेटर। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option D, mechanical surface indicator. अगला क्वेश्चन है, why manual stroking is preferred for large quantities in honing operation, यानी कि होनिंग ऑपरेशन में बड़ी मात्रा के लिए मैनुअल स्ट्रोकिंग को क्यों पसंद किया जाता है? इसमें जो ऑप्शंस हैं, लागत कम करने के लिए, टाइम बचाने के लिए, टॉलरेंस को बहुत अच्छा रखने के लिए यानी कम रखने के लिए, टू रिड्यूस मेंटेनेंस कॉस्ट, रख रखाव लागत को कम करने के लिए। तो जो इसमें ऑप्शन सही है वो है option C, to keep close tolerance, यानी कि टॉलरेंस को काफ़ी कम रखने के लिए है। What is the purpose of hardening? Hardening करने का उद्देश्य क्या है? संरचना को परिष्कृत करना, टफनेस को बढ़ाना, काटने की क्षमता बढ़ाना, स्ट्रेस और स्ट्रेन को दूर करना। इसमें जो सही उत्तर है वो है option C, increase cutting ability, यानी कि काटने की क्षमता को बढ़ाने के लिए हम लोग हार्डनिंग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऊष्मा उपचार की कौन सी विधि द्वारा किसी जॉब में मशीनीकरण और डक्टिलिटी का सुधार होगा? एनीलिंग, हार्डनिंग, टेम्परिंग या नॉर्मलाइजिंग। इसमें सही उत्तर है एनीलिंग, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, हीट ट्रीटमेंट प्रक्रिया में फ्लेम हार्डनिंग का नुकसान क्या है? अधिक विकृति, हार्डनिंग का समय ज़्यादा होना, हार्डनिंग की कम गहराई या छोटे वर्कपीस के लिए यह उपयुक्त नहीं है। इसमें ऑप्शन डी जो है ये सही है, छोटे वर्कपीस के लिए उपयुक्त नहीं है। अगला क्वेश्चन है, बेस मेटल पर मेटल की परतों को रोल या लेयर खींचने के लिए की गई धात्विक कोटिंग करने की विधि जो होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं? स्प्रेइंग, क्लैडिंग, एनामलिंग या मोल्टन मेटल बाथ। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी, उसको हम लोग कहते हैं क्लैडिंग।
अगला क्वेश्चन है, यदि हब या पुली को अच्छे रूप से कुछ दूरी तक शाफ्ट पर स्लाइड करना है तो किस प्रकार की कुंजी हम लोग प्रयोग करते हैं? फेदर की, फ्लैट सैडल की, सर्कुलर टेपर की या हॉलो सैडल की? इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, इसमें फेदर की का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है, इस फाइल का नाम क्या है? Pillar file, warding file, dead knot file या स्विस पैटर्न फाइल। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, इसको हम लोग वार्डिंग फाइल कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा नट बोल्ट के सिरे की चूड़ियों को नुकसान होने से बचाता है? Cap nut, castle nut, slotted nut या नल नट। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, कैप नट। अगला क्वेश्चन है, प्रिसीजन टूल रूम में अनुप्रयोगों के लिए किस ग्रेड के स्लिप गेज का प्रयोग किया जाता है? Grade zero zero, grade zero, grade one या ग्रेड टू। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, ग्रेड वन। अगला क्वेश्चन है, which material is use to make slip gauge block. Slip gauge को बनाने के लिए किस मटेरियल का प्रयोग करते हैं? Tool steel, low grade steel, high grade steel with low thermal expansion, यानी कि उच्च ग्रेड का स्टील जिसका जो है प्रसार कम होता हो, कम बढ़ता हो, हाई कार्बन स्टील। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option C, high grade steel with low thermal expansion. अगला जो क्वेश्चन है वो है, महीन अपघर्षणों का उपयोग किस ऑपरेशन में किया जाता है? फाइलिंग, लैपिंग, स्क्रैपिंग या पॉलिशिंग। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि लैपिंग। अगला क्वेश्चन है, नॉर्मलाइजिंग करने का उद्देश्य क्या है? काटने की क्षमता को बढ़ाना, उच्च कठोरता का विकास करना, घिसने के प्रतिरोधों को बढ़ाना या स्ट्रेस और स्ट्रेन को दूर करना। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option D, remove stress and strain, जो आंतरिक स्ट्रेस में बना होता है उसको हटाना। Which structure of steel contain zero percent carbon, यानी कि स्टील की किस संरचना में जीरो प्रतिशत कार्बन होता है? फेराइट, पियरलाइट, ऑस्टेनाइट या सीमेंटाइट। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए, फेराइट। अगला क्वेश्चन है, सरफेस हार्डनिंग करने की विधि कौन सी है? यहाँ पे जो दिखाई गई है, nitriding, gas hardening, flame hardening या इंडक्शन हार्डनिंग। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन डी, ये है हमारा इंडक्शन हार्डनिंग। अगला क्वेश्चन है, which type of key is use for transmitting high torque on both direction of rotation, यानी कि घूमने की दोनों स्थितियों में, दोनों दिशाओं में अगर हाई टार्क हमको जो है ट्रांसमिट करना हो, हाई टार्क जो है एक, एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट पे भेजना हो, तो हम किस प्रकार की कुंजी का प्रयोग करते हैं? फ्लैट सैडल की, टेपर संग की, वुडरफ की या फेदर की। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन डी, टेंजेंटियल की, यानी कि इसमें जो है टेंजेंटियल की का हम लोग प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है, what is the use of ring gauge. Ring gauge का प्रयोग क्या है? होल डायमीटर यानी कि व्यास चेक करना, शाफ्ट डायमीटर यानी कि शाफ्ट का व्यास चेक करना, चेक टेपर्ड शाफ्ट डायमीटर यानी कि टेपर शाफ्ट का यानी कि तिरछे शाफ्ट के व्यास का जो है हमें चेक करना है, या फिर चेक इंटरनल थ्रेड डायमीटर, आंतरिक थ्रेड व्यास की जांच करना। इसमें सही उत्तर है वो है option B, check shaft diameter.
अगला क्वेश्चन है which gauge is used to check the accuracy of internal thread, यानी कि आंतरिक चूड़ियाँ कहीं पे कटी हुई हैं तो उसकी एक्यूरेसी किस गेज द्वारा हम लोग चेक करते हैं? Ring gauge, snap gauge, thread ring gauge या सेंटर गेज। इसमें सही है option thread ring gauge, option C. अगला क्वेश्चन है what is the name of gauge. यहाँ पे चित्र में जो गेज दिखाया गया है इसका हमें नाम बताना है, ring gauge, snap gauge, taper ring gauge या इंटरनल थ्रेड गेज। इसमें जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन सी, ये है हमारा टेपर रिंग गेज। अगला क्वेश्चन है what is the procedure to select the slip gauge for particular dimension, यानी कि विशेष आयाम के लिए स्लिप गेज के निर्माण करने की जो प्रक्रिया है वो कौन सी है? ग्रेड एक्यूरेसी के साथ बनाया जाए, ब्लॉक की न्यूनतम संख्या होनी चाहिए, ब्लॉक की अधिकतम संख्या होनी चाहिए, या छोटी स्लिप गेजों से हमें रिंगिंग की शुरुआत करनी चाहिए। जो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि start ringing with small slip gauges. अगला क्वेश्चन है कौन सी प्रक्रिया मिलने वाले घटकों के बीच फिट की गुणवत्ता में सुधार करती है? फाइलिंग, टर्निंग, ग्राइंडिंग या लैपिंग। इसमें सही उत्तर है लैपिंग, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है नरम स्टील और अलौह धातुओं की लैपिंग के लिए हम लोग किस अपघर्षक यानी कि अब्रेसिव का उपयोग करते हैं? Silicon carbide, boron carbide, aluminium oxide या फ्यूज्ड एल्युमिनियम। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि सिलिकॉन कार्बाइड। अगला क्वेश्चन है which finishing operation is performed by the tool that rotate and reciprocate simultaneously, यानी कि किस प्रक्रिया में जो फिनिशिंग की प्रक्रिया है उसमें टूल जो है घूमता भी है और साथ साथ ऊपर नीचे भी होता है, उस प्रक्रिया का नाम क्या है? ड्रिलिंग, होनिंग, लैपिंग या ग्राइंडिंग। तो इसमें सही उत्तर है होनिंग, इसमें ऑप्शन बी जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है why holes are provided in ring type lapping, यानी कि रिंग टाइप की जो लैपिंग होती है उसमें छेद क्यों दिए जाते हैं? इसके ऑप्शंस हैं स्नेहन के लिए यानी कि लुब्रिकेशन के लिए, गर्मी को दूर करने के लिए, लैप कंपाउंड को पकड़ने के लिए या इसकी दक्षता को बढ़ाने के लिए। इसमें ऑप्शन सही है सी, यानी कि होल्ड लैपिंग कंपाउंड। अगला क्वेश्चन है which type of key has one face curvature to match soft surface. Soft सतह से मैच करने के लिए किस प्रकार की की में जो है एक फेस पे कर्वेचर कर्व की तरह बना दिया जाता है? संग की, फ्लैट सैडल की, सर्कुलर टेपर की या हॉलो सैडल की। इसमें ऑप्शन सही है डी, हॉलो सैडल की। अगला क्वेश्चन है what is the name of key. यहाँ पे चित्र में जो की दिखाई गई है इसका हमें नाम बताना है, पैरेलल संघ की, जिभेट की, वुडरफ की या टेपर संघ की। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन पैरेलल संघ की, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है which type of cutting tool is tempered by heating up to 230 degree Celsius, यानी कि 230 डिग्री तक उसको गर्म करके उसकी टेम्परिंग की जाती है। किस प्रकार के कटिंग टूल के बारे में ये कह रहा है? टैप्स, ड्रिल्स, टर्निंग टूल्स या रीमर्स। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, टर्निंग टूल्स, यानी कि घूमने वाले जो टूल्स होते हैं टर्निंग करने के लिए उस तरह के टूल में।
अगला क्वेश्चन है, स्टील की नॉर्मलाइजिंग प्रक्रिया क्यों की जाती है? काटने की क्षमता को बढ़ाने के लिए, उच्च कठोरता विकसित करने के लिए, स्ट्रेस और स्ट्रेन को दूर करने के लिए या इंक्रीज बियर रेजिस्टेंस यानी कि घिसने के प्रतिरोध को बढ़ाने के लिए। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, टू रिमूव जो है स्ट्रेस एंड स्ट्रेन। अगला क्वेश्चन है, कौन सा ऊष्मा उपचार प्रक्रिया स्टील के बियर रेजिस्टेंस को बढ़ाता है? एनीलिंग, टेम्परिंग, हार्डनिंग या नॉर्मलाइजिंग। इसमें सही उत्तर है हार्डनिंग, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, एनीलिंग का उद्देश्य क्या है? स्टील को नरम करने के लिए, काटने की क्षमता को बढ़ाने के लिए, घिसने के प्रतिरोध को बढ़ाने के लिए या स्ट्रेन की ग्रेन संरचना को रिफाइन करने के लिए। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि टू सॉफ्टन द स्टील. अगला क्वेश्चन है, स्क्वायर हेड स्क्रू में कॉलर क्यों प्रदान किए जाते हैं? कार की सतह को सुरक्षित रखने के लिए, सिर की चौड़ाई बढ़ाने के लिए, लीक प्रूफ जॉइंट को प्रदान करने के लिए या साधनों के पहुंच को प्रदान करने के लिए, यानी कि वहां पे कोई अगर टूल हम लगाना चाहें तो उसके लिए वो दिया जाता है। इसमें सही है प्रोटेक्ट वर्क सरफेस, यानी कि कार की सतह को जो है सुरक्षा प्रदान करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, टेपर प्लग गेज का उद्देश्य क्या है? परफेक्ट फिट के साथ छेद करने के लिए, अंदर के थ्रेडर के डाया की जांच करने के लिए, परफेक्ट फिट के साथ टेपर्ड छेद की जांच करने के लिए या बाहरी व्यास की टेपर्ड एक्यूरेसी की जांच करने के लिए। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि चेक, यानी कि check tapered hole with perfect fit, यानी परफेक्ट फिट के साथ टेपर्ड होल की जांच करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, एडजस्टेबल रिंग लैप में स्लॉट क्यों दिए जाते हैं? स्नेहन के लिए, क्लियरेंस देने के लिए, विस्तार करने के लिए या लैंपिंग कंपाउंड में फीडिंग की अनुमति देने के लिए। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि लैपिंग कंपाउंड में फीडिंग की अनुमति देने के लिए। अगला क्वेश्चन है, कौन सा अपघर्षक में उत्कृष्ट कटाई का गुण नहीं होता और महंगा है? हीरा, बोरान कार्बाइड, सिलिकॉन कार्बाइड या एल्युमिनियम ऑक्साइड। इसमें जो सही उत्तर है वो है बोरान कार्बाइड, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, लैपिंग क्या है? Filing operation, grinding operation, chiselling operation या प्रिसीजन फिनिशिंग ऑपरेशन। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है option D, precision finishing operation. अगला क्वेश्चन है, इस लैब टूल का नाम क्या है? Split bush lap, adjustable ring lap, adjustable solid lap या चार्जिंग सिलेंड्रिकल लैप। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है option A, split bush lap. तो इस तरह जो है हमने सौ क्वेश्चन इस वीडियो में कवर किए हैं। आगे जो फिफ्टी क्वेश्चन हैं वो लोग हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। धन्यवाद।